एवरीवन, स्वागत है आपका मेरे साल में एक बार आने वाले ब्लॉग में। मैं साल में एक बार क्यों कह रही हूँ, क्योंकि मैं साल में बस तीज में ही एक ब्लॉग बनाती हूँ एंड आप लोग के साथ शेयर करती हूँ। एक्चुअली मैं ब्लॉगिंग नहीं करती, बट तीज मुझे बहुत ही बहुत ही ज़्यादा पसंद है ये फेस्टिवल, तो मैं अपनी मेमोरी के लिए एक छोटा सा ब्लॉग बनाती हूँ एंड फिर सोचती हूँ इतनी मेहनत कर ही ली है तो क्यों ना आप सबके साथ भी शेयर किया जाए। तो आज की ब्लॉगिंग मैं एक दिन पहले से स्टार्ट कर रही हूँ। जनरली मैं तीज के दिन ही ब्लॉगिंग करती हूँ, बट आज मेरे पास टाइम था एंड अभी मैं एक फंक्शन से वापस आई हूँ तो थोड़ी मोड़ी आपको रेडी भी दिख रही हूँ एंड अभी मेरे पास टाइम है तो सोचा आज ही ये ब्लॉग स्टार्ट कर दूँ, क्योंकि अभी मुझे कुछ तैयारी करनी है। मेरा बेटा स्कूल गया है तो मेरे पास टाइम है, तो मैं सोच रही हूँ अभी कुछ कुछ तैयारी कर लूँ एंड मेहंदी भी लगानी है तो वो भी लगाऊँ, तो सोचा आज ही ये ब्लॉग स्टार्ट। जब मैं ब्लॉग शूट कर रही हूँ आज है फाइव सितंबर एंड कल है सिक्स सितंबर यानी हरितालिका तीज। तो अभी मैं छोटी मोटी तैयारियां करूंगी जो आपके साथ शेयर करूंगी। जनरली क्या होता है, हर बार मैं पूरा बैंगल का सेट बना बनाया मार्केट से लेती हूँ, बट इस बार मैंने सोचा थोड़ा सा डिफरेंट करूँ, तो मैंने अलग अलग जो भी मैं साड़ी वियर करने वाली हूँ उसमें जो भी कलर है उन सब कलर के मैंने अलग अलग बैंगल बाय किए हैं एंड उनका सेट खुद से बनाने वाली हूँ, तो वो भी मैं अभी बना के ही रख लूँगी। एंड साथ ही अपनी साड़ी, आउटफिट, ज्वेलरी, मेकअप वेकअप का सामान सब कुछ अलग करके एक जगह रख लूँगी ताकि कल रेडी होने में मुझे कोई भी दिक्कत ना हो। तो ये सब तैयारियाँ मैं आपके साथ शेयर करूँगी एंड साथ ही कल मॉर्निंग से मैं ब्लॉगिंग स्टार्ट करूँगी, तो कल मॉर्निंग में एंड दिन भर क्या क्या करती हूँ, पूजा कैसे करती हूँ एंड उसके नेक्स्ट डे भी मैं व्रत कैसे खोलती हूँ, सब कुछ आपके साथ शेयर करूँगी। तो प्लीज़ लास्ट तक इस ब्लॉग में ज़रूर बने रहिएगा। तो अभी मैं सोच रही हूँ सबसे पहले मैं कहाँ से शुरुआत करूँ, क्योंकि बहुत सारे मुझे छोटी मोटी तैयारियाँ करनी है। तो मेहंदी तो सोच रही हूँ मैं रात में या शाम में लगाऊँ। अभी मैं सोच रही हूँ सबसे पहले बैंगल का सेट बना लूँ। तो सबसे पहले तो मैं अपने आउटफिट को चेंज करती हूँ, क्योंकि बहुत ही ह्यूमिड वाला सीजन है, बहुत ही ज़्यादा गर्मी हो रही है। आप मेरी हालत देख के अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं किसी कंफर्टेबल आउटफिट में आती हूँ, उसके बाद आपके साथ सारी तैयारियां शेयर करती हूँ, तो बने रहिएगा लास्ट तक। एंड मैं घर के ढीले ढाले कंफर्टेबल से टी शर्ट में आ गई हूँ एंड अभी फ़ैन चल रहा है क्योंकि बहुत ही गर्मी है, तो नॉइस आ रही होगी तो प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने सारे अपने बैंगल्स निकाल लिए हैं, तो अब मैं आपको बैक कैमरा से दिखाती हूँ कि मैं कैसे बैंगल का सेट बना रही हूँ। बेसिकली जो मैं तीज में यानी कल साड़ी पहनने वाली हूँ उसमें ऑरेंज एंड रेड कलर ज़्यादा है एंड बीच में थोड़ा सा पिस्ता कलर है। तो ये सारे जो बैंगल अभी आपको दिखने वाले हैं आगे, ये सारे ग्लास के होने वाले हैं एंड सारे मैंने मीशो से बाई किए हैं। तो इन केस अगर आपको पसंद आता है तो मैं इनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से बाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे कंडीशन में रिसीव हुए थे, साइज भी काफ़ी अच्छी है एंड कलर के भी ऑप्शन मिलेंगे, तो आप अपने आउटफिट के अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। तो देख सकते हैं मैंने टोटल मतलब कई सारे बैंगल बाई किए थे, टोटल अभी मुझे नहीं पता। एंड कुछ चार कंगन के सेट बाई किए थे जो मेटल के हैं, बाकी जितने बैंगल हैं वो सारे ग्लास के हैं। तो सबसे पहले मैंने एक हाथ का बैंगल अलग कर लिया और उसे टू पार्ट में डिवाइड कर लिया। उसके बाद मैं एट रैंडम ऐसे कई तरीके से बैंगल को मिक्स एंड मैच करके देख रही थी कि कौन ज़्यादा अच्छा लगेगा। आप देखिए बार बार लगा रही थी, हटा रही थी कि कौन ज़्यादा अच्छा लगेगा। पहले मैं सोच रही थी बीच में भी एक मोटा कड़ा यूज करूँ, बट मुझे लग रहा था बहुत ही ज़्यादा हैवी हो जाएगा क्योंकि बहुत सारे बैंगल थे तो ऑलरेडी आपका हाथ भरा दिखेगा। तो इस तरह से मैंने कुछ बैंगल का सेट रेडी किया है एंड मुझे लगता है काफ़ी अच्छा लग रहा था। आप बताइएगा कि आप सबको ये कैसा लग रहा है। सिंपल सा है बट आप देखिए दोनों हाथ में जब आप इसे पहनेंगे तो आपका पूरा हाथ भरा हुआ दिखेगा। एंड एग्जैक्टली जो मेरी साड़ी है ना उससे मतलब बहुत ही अच्छे से मैच हो रहा है। मैं आपको अपनी साड़ी दिखाती हूँ। ये देखिए, ये है मेरी साड़ी जिसमें आप देखिए पिस्ता ग्रीन कलर है, ये रेड कलर जो आपको दिख रही है आंचल वाला है एंड साड़ी का जो मेन पोर्शन है वो ऑरेंज कलर में है। तो कल मैं आपको पूरी साड़ी का लुक दिखाऊंगी जब पहनूंगी तब। अभी तो आप ऐसे ही देख लीजिए। एंड ये है इसके ब्लाउज, आप देखिए सिंपल सा ब्लाउज है बट बैक साइड में इसमें भी आप देखिए काफ़ी प्यारी सी डिटेलिंग है। तो जो बैंगल है ना एग्जैक्टली मेरे साड़ी के साथ बहुत ही अच्छे से मैच हो रहा है। एंड एक ये मैंने साड़ी निकाली है पूजा में छूने के लिए, तो ये साड़ी भी मीशो से होने वाली है, बहुत ही अच्छी साड़ी है। तो इनकेस अगर आपको ये भी बाय करना है तो इसका लिंक भी मिल जाएगा। इसके बाद रात को मैंने मेहंदी लगा ली, सिर्फ एक ही हाथ में लगाई थी एंड एक हाथ में मतलब मैं जब ये थोड़ा सा ड्राई हो गया ना तो अराउंड इलेवन ओ क्लॉक मैंने दूसरे हाथ में मेहंदी लगाई। तो आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छी मेहंदी नहीं लगानी आती, काम चलाओ। तो ये नेक्स्ट डे की क्लिप है यानी सिक्स तारीख की। एंड इस समय टाइम I think four thirty हो रहा था एंड मैं सरगी लेके बैठी हूँ, आप टाइम भी देख सकते हैं। इसके बाद वही जो घर के काम होते हैं यानी क्लीनिंग। इसके बाद मेरे बेटे को स्कूल जाना था तो उसका लंच बॉक्स रेडी किया। तो बस यही बेसिकली छोटे मोटे काम किए मैंने। तो आज मैंने कुछ बहुत ही ज़्यादा नहीं बनाया, सिंपल सा ये पनीर एंड चीज़ को लगा के सैंडविच बना दिया जो उसे बहुत ही पसंद भी आता है एंड इजी वे में बन भी जाएगा। सब काम खत्म करने के बाद मैं अपनी साड़ी और जितने भी श्रृंगार के सामान है, मेकअप के सामान है जो मैं आज रेडी होने में यूज करने वाली हूँ, सारे को एक साथ रख रही हूँ। एंड अभी मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ तो मुझे थोड़े से गले में खराश टाइप की हो गई है, थोड़ा सा इन्फेक्शन हो गया है, तो पता नहीं आवाज़ कैसी आ रही होगी, थोड़ी सी मोटी मोटी आ रही होगी, तो प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिएगा। तो आप देख सकते हैं इस तरह से मैंने बिछिया, पायल, मेकअप के सामान, नेल पेंट सब कुछ निकाल के रख लिया ताकि रेडी होते वक्त मुझे कोई दिक्कत ना हो। एंड ये जो नेकलेस दिख रहा है ये मैंने मिंत्रा से बाय किया था, बहुत ही खूबसूरत है। इसके साथ आपको इयरिंग भी रिसीव होगी एंड कुछ मेकअप के सामान यहाँ फेंके हैं।
Hello friend, तो डायरेक्टली अब मैं आपसे मिल रही हूँ सिक्स को, यानी हरितालिका तीज को। इससे पहले अगर मैंने छोटी मोटी कोई क्लिप ली होगी तो मैं ऐड कर दूंगी। तो आप सबको हरितालिका तीज की बहुत बहुत ज़्यादा शुभकामनाएं। भगवान शिव एंड पार्वती का आशीर्वाद आप सब पे हमेशा बना रहे एंड आपके जीवन में अपार खुशियाँ आएँ।
तो अभी मैं नहा धो के रेडी हो गई हूँ। ये सिंपल सा सूट वियर किया है, नील पेंट भी लगा लिया है, आप मेरी मेहंदी का कलर देख सकते हैं। एंड थोड़ी बहुत पूजा की तैयारी भी स्टार्ट कर दी है। आप देखिए, दिख रहा होगा, ये देखिए थोड़ी बहुत पूजा की तैयारी भी स्टार्ट कर दी है। तो अब चलती हूँ, पहले मैं रेडी होंगी। एंड I think पीछे लाइट है, इसकी वजह से थोड़ा सा ब्लर आ रहा है, तो उसे इग्नोर कीजिएगा। अब मैं चलती हूँ, थोड़ा सा लाइटिंग का इशू है क्योंकि विंडो ओपन नहीं हो सकती, कोई रीज़न है, एंड लाइटिंग का थोड़ा सा इशू रहता है हमेशा, तो प्लीज़ उसे इग्नोर कीजिएगा। तो अब मैं चलती हूँ, रेडी होंगी एंड क्या क्या पहनने वाली हूँ, क्या क्या श्रृंगार का सामान है, वो सब कुछ आपके साथ शेयर करूँगी। उसके बाद रेडी होंगी, उसके बाद पूजा करेंगे और भी बहुत कुछ है, तो प्लीज़ लास्ट तक बने रहिएगा। सबसे पहले चलती हूँ मैं रेडी होने।
तो मेकअप करने से पहले मैंने सोचा, क्योंकि अब मुझे मेकअप करके बस रेडी होना, तो उससे पहले मैंने सोचा कि आलता और नेल पेंट लगा लूँ। तो नेल पेंट ऑलरेडी मैंने लगा लिया, अब मैं आलता लगा रही हूँ। तो मैं तीज पे हमेशा कुछ डिफरेंट डिज़ाइन ट्राई करती हूँ, तो इस बार मैंने ये सिंपल सा डिज़ाइन ट्राई किया है जो बहुत ही सिंपल है लगाना, बट अभी आप फाइनल लुक देखिएगा जो निकल के आ रहा है वो बहुत ही खूबसूरत लगा। पर्सनली मुझे तो मतलब बहुत ही खूबसूरत लग रहा था। आप बताइएगा कि आपको कैसा लग रहा था। आप देखिए इस तरह से मैंने कलर फिल किया एंड बीच में इस तरह से फ्लावर बनाया, तो बहुत ही बहुत ही प्यारा लग रहा था। तो अब मैं पायल एंड बिछिया भी पहन लूँगी। छोटे मोटे जो भी तैयारियाँ थी मैं तुरंत तुरंत कर ले रही थी कि लास्ट टाइम में कुछ भी छूटे ना। तो आप देख सकते हैं पायल बिछिया भी पहन ली। बिछिया भी देखिए एकदम साड़ी के कलर से मैच करता हुआ इस बार मैंने चूज़ किया है। तो एंड पायल थोड़ी सी सिंपल रखी है क्योंकि पायल मुझे बहुत ही चुभती है मोटी वाली। तो आप देखिए कुछ इस तरह से लुक निकल के आया। अब मैं मेकअप करना स्टार्ट कर दी हूँ। तो मेकअप की मैंने वीडियो तो ली है बट प्रॉपर नहीं ली है, तो अगर कभी हुआ तो किसी अलग वीडियो में शेयर करूँगी, क्योंकि प्रॉपर तो नहीं ले पाई थी क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब हो गई थी एंड थोड़ा सा मुझे जल्दी भी था। बट छोटी मोटी जो क्लिप ली है वो मैं आपको यहाँ दिखा रही हूँ, पूरा प्रॉपर नहीं शूट किया है।
तो मैंने मेकअप कर लिया है, साड़ी भी पहन ली है, अब मुझे एसेसरीज पहनना एंड हेयर स्टाइल बनाना बाकी। एंड आज मैंने साड़ी थोड़ी सी डिफरेंट स्टाइल में पहनी है, अपने आप से पहनी है, मतलब कोई वीडियो देख के नहीं पहनी है। तो पहले मैं रेडी होके पूजा कर लेती हूँ, उसके बाद आपको अपना पूरा फाइनल लुक दिखाऊंगी।
तो फ्रेंड मेरी पूजा बहुत ही अच्छे से हो गई, आप देखिए। एंड मैंने अभी ऐसे सिंपल सा हेयर स्टाइल बना लिया था क्योंकि मुझे बहुत ही लेट हो रहा था।
पूजा भी बहुत ही अच्छे से हो गई। एंड अभी मैंने ये वाला हेयर स्टाइल बनाया है, बट अभी मैं थोड़ी देर में चेंज भी करूँगी क्योंकि बहुत ही ज़्यादा गर्मी हो रही है। उससे पहले मैं आपको पूरा लुक दिखाती हूँ कि मैंने साड़ी कैसी वियर की है। थोड़ी सी कोशिश की है लहंगे स्टाइल में पहनने की, कोई भी वीडियो नहीं देखी थी, बस अपने आप पहनते पहनते कुछ नया ट्राई किया है। तो आप बताइएगा कि कैसा लग रहा है।
तो ये है मेरा फाइनल लुक। आप देखिए, क्योंकि साड़ी डुअल शेड में थी, मतलब डुअल शेड करी हूँ, दो कलर में थी, हाफ पोर्शन ऑरेंज कलर में था एंड नीचे की डिटेलिंग बॉर्डर है वो एकदम लहंगे वाला लुक दे रहा था। तो मैंने सोचा क्यों ना इस साड़ी को लहंगे स्टाइल में वियर किया जाए। तो आप बताइएगा कि ये लुक आपको मेरा कैसा लगा। बैक साइड से भी देख सकते हैं, बिल्कुल भी और नहीं लग रहा है। तो आप सब बताइएगा कि मैंने ये जो साड़ी वियर की है डिफरेंट स्टाइल में आपको कैसी लगी एंड मेरा लुक कैसा लग रहा है। बाकी मैंने कई सारी रील इंस्टाग्राम पे शेयर की है, तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो वो रील भी जाके देख सकते हैं। कई सारे लुक के मैंने मतलब कई सारी इंटरेस्टिंग Teej से रिलेटेड रील शेयर की है।
तो दोस्तों अभी टाइम थ्री ओ क्लॉक हो रहा है एंड सारी पूजा वूजा सब कुछ हो गई। बाकी अभी मैं ऐसे ही बैठी हुई है, साड़ी बहुत ही हैवी है एंड बहुत ही ज़्यादा गर्मी है, तो देखती हूँ कब तक इसे ऐसे ही पहन के बैठी रहती हूँ। बाकी की अपडेट मैं आपको बाद में देती हूँ।
तो फ्रेंड ये क्लिप शाम के छः बजे की है एंड मैंने साड़ी चेंज कर दी एंड इयरिंग भी चेंज कर दिया क्योंकि एकदम कान भारी हो गए थे एंड इस कंफर्टेबल से सूट में आ गई। अब मैं अपना मेकअप रिमूव करूँगी एंड उसके बाद सो जाऊँगी। और ये जो क्लिप है नेक्स्ट मॉर्निंग की, अभी मैं जस्ट सो के उठी हूँ एंड जल्दी से प्रसाद बनाती हूँ। तो आप देखिए मैंने फटाक से ये आटे का हलवा एंड पूड़ी बना ली प्रसाद के लिए एंड जल्दी से नहा धो के अपनी पूजा भी कर ली। तो ये मॉर्निंग की क्लिप है, आप देखिए। तो आज मैं बहुत ही सिंपल से रेडी हुई थी, कोई भी मेकअप नहीं किया था, जस्ट लिपस्टिक अप्लाई की थी। एंड ये जो कुर्ता सेट वियर किया ये भी मीशो का है, बहुत ही अच्छा है एंड साथ ही बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। पूजा करने के बाद मैंने जो पूड़ी हलवा बनाया था उसी से अपना फास्ट ओपन किया एंड उसके बाद मैंने मतलब।